किसके सर सजेगा अयोध्या के मेयर पद का ताज? किसकी होगी सीधी टक्कर, सपा, भाजपा या बसपा? जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal. इस वक्त हम लोग अयोध्या में मौजूद है और लगातार ग्राउंड रिपोर्टिंग से जायजा ले रहे हैं कि आखिर ये मेयर पद की सीट जो अयोध्या के अंदर में है, जिस प्रकार का कश्मकश में बनी हुई है, ये किसके पलड़े में जाएगी। और बता दें जिस प्रकार तमाम प्रत्याशियों के माध्यम से ये दमदारी से चुनाव लगातार लड़ा जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो या फिर कांग्रेस क्यों ना हो और फिर बहुजन समाज पार्टी, ये तमाम पार्टियां लगातार चुनावी मैदान में बने हुए हैं। चुनाव का आखिरी पड़ाव आ चुका है और अभी 11 तारीख को दूसरे चरण के चुनाव के मतदान होने हैं। कहीं ना कहीं आसार लगाया जा रहा है कि जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार 2017 के अंदर में इस चुनाव को जीता था, इस बार भी कहीं ना कहीं सीधी सीधी टक्कर क्या है, किस प्रकार ये टक्कर हो सकती है, कुछ आंकड़ों के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। पिछला जो चुनाव रहा उससे उसके साथ में कुछ विश्लेषण के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस प्रकार इस बार के जातीय समीकरण को लेकर ये अयोध्या की जो नगर निगम की सीट है ये जीती जाएगी, आखिर किसके पलड़े में ये सीट होगी। हम लोग बात कर रहे हैं अयोध्या के नगर निगम के चुनाव की और जिसको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से जो सीधी जंग यहाँ पर देखने को मिल रही है, समाजवादी पार्टी और साथ ही साथ, अ, कांग्रेस और भार-, बा-, बहुजन समाज पार्टी, लगातार ये चारों पार्टियां जिस प्रकार इस चुनावी सियासी मैदान में है। इसमें बता दें कि पिछले बार 2017 के अंदर में जो चुनाव हुए उसके, उसमें भारतीय जनता पार्टी से दावेदारी जो की गई थी, भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट को लड़ा था और इस बार भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रत्याशी को उतारा है, बता दें नाम है गिरीश त्रिपाठी। उसके बाद में अगर बात करेंगे, अ, समाजवादी पार्टी, तो समाजवादी पार्टी से आशीष पांडे है जिन्होंने दावेदारी अपनी पेश की। उसके बाद में बात करेंगे कांग्रेस से, तो कांग्रेस से प्रमीला राजपूत को यहाँ पर सियासी मैदान में उतारा गया है। और बात करेंगे आखिर में बहुजन समाज पार्टी की अगर बात करेंगे तो बहुजन समाज पार्टी से राममूर्ति यादव को प्रत्याशी बनाया है। लगातार ये चारों पार्टियां सियासी मैदान में है इस पूरे चुनावी, अ, सियासी मैदान के अंदर में, और जिस प्रकार ये जातीय समीकरण को बिठाने की यहाँ पर कोशिश की गई है, बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी की या फिर समाजवादी पार्टी की और कांग्रेस की, तो यहाँ पर एक कहने की समीकरण बिठता हुआ नजर आ रहा है। और समीकरण के साथ साथ में यहाँ पर जो एक जातीय समीकरण के आधार पर भागीदारी के तौर पर बहुजन समाज पार्टी ने जो कारीगरी यहाँ पर करके दिखाई है, उससे भी आपको रूबरू करवाएंगे। जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने गिरीश त्रिपाठी को सवर्ण सीट, सवर्ण उम्मीदवार को यहाँ पर उतारा है, बात करेंगे अगर समाजवादी पार्टी को, तो समाजवादी पार्टी ने भी आशीष पांडे को यहाँ पर ब्राह्मण समाज के व्यक्ति को इस सीट में उतारा है। और साथ ही साथ बात करेंगे तो ठाकुर समाज से प्रमीला राजपूत को यहाँ पर सियासी मैदान में उतारा गया है। तो यहाँ पर तीनों यह जो पार्टियां है, समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, इन तीनों ने सवर्ण प्रत्याशियों को सियासी मैदान में उतारा है। कानपुर, ये अयोध्या की ये सीट है और इस अयोध्या की सीट के अंदर में पिछले बार मैंने जिस प्रकार बात कही कि ये भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से जीती गई थी, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं जो जातीय समीकरण बिठाने की कोशिश बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती ने किया है। तो यहाँ पर राममूर्ति यादव को ये सीट दी गई है। आप देख पा रहे हैं कि जिस प्रकार यादव समाज का बहुत बड़ा झुकाव ये कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी की ओर नजर आता है, लेकिन यहाँ पर यादव प्रत्या यादव समाज के प्रत्याशी को बहुजन समाज पार्टी ने इस अयोध्या की नगर निकाय की सीट में उतारा है। तो यहाँ पर यह भी सवाल उठाया जा सकता है या फिर ये भी बात सीधी सीधी साबित हो जाती है कि जो सवर्ण वोट है, ये सवर्ण वोट कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में यह बट सकता है और कहीं ना कहीं इसका सीधा जो परिणाम बहुजन समाज पार्टी को हो सकता है और जिसका परिणाम होने के बाद में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी राममूर्ति यादव इनके पलड़े में ये सीट जा सकती है। इस प्रकार जो जातीय समीकरण बिठाने की यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती इन्होंने जो कोशिश की है, ये कोशिश कितनी सफल होगी यह आने वाला वक्त ही बताएगा। सत्रह में से जो ग्यारह सीटें हैं, ये ग्यारह सीटें बहुजन समाज पार्टी ने मुस्लिम समाज को दी है और यहाँ पर भी इस क्षेत्र के अंदर में मुस्लिम समाज का कहीं ना कहीं बड़ा वोट बैंक है। अब ये देखना भी दिलचस्प है कि यहाँ पर जिस प्रकार यादव वोट है, मतलब कि ओबीसी समाज से आने वाला जो वोट है, इसके बाद में मुस्लिम समाज से जो आने वाला वोट है और दलित वोट के साथ में जिस प्रकार बहुजन समाज पार्टी अपनी राजनीति बड़ी दमदारी से करती है, ये तीनों जातियों का, ये तीनों समुदाय का अगर जो गठबंधन, जातीय गठबंधन अगर बन जाता है तो निश्चित रूप से बहुजन समाज के पलड़े में, बहुजन समाज पार्टी के पलड़े में ये जरूर ये सीट जा सकती है। राममूर्ति यादव के माध्यम से जिस प्रकार चुनावी प्रचार चल रहा है, भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से त्रिपाठी, गिरीश त्रिपाठी के माध्यम से जो प्रचार चल रहा है, आशीष पांडे जो कांग्रेस समाजवादी पार्टी से इनके माध्यम से जो प्रचार चल रहा है और प्रमीला यादव, ये प्रमीला राजपूत के माध्यम से जो प्रचार चल रहा है, तमाम तरीके से पार्टी अपने प्रचार में लगातार लगी हुई है। प्रचार का आखिरी वक्त आ चुका है, आखिरी पायदान पर, आखिरी वक्त पर ये चुनाव प्रचार है। ग्यारह तारीख को मतदान होने हैं और मतदान होने के बाद में ही, वोटिंग होने के बाद में भी ये कहा जाएगा कि आने वाले समय के अंदर में ये जो अयोध्या के नगर निगम की सीट है ये किसके पलड़े में जाएगी, कौन ये सीट अपने काबिज करेगा। तमाम तरीके से इस आंकड़े और इस पूरे विश्लेषण को लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया है लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आप अगर अयोध्या से है तो अयोध्या से आप ग्राम्य जमीनी स्तर पर किस प्रकार इस पूरी चुनावी वातावरण को देख रहे हैं, क्या माहौल बना हुआ है, वो भी राय प्रतिक्रिया लिखकर जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।